तो पश्शिम बंगाल में बीजेपी आज सत्ता की रेस में मजबूती से आगे बढ़ रही है 2019 लोगसभाचुनाव में 18 सीटे जीतने के बाद बीजेपी पश्शिम बंगाल को लेकर चर्चा में है लेकिन आपके लिए यह जानना जरूरी है कि 1991 लोगसभाचुनाव में पश्शिम बंगाल में बीजेपी को 11.7 फीजदी वोट मिले हाला कि बीजेपी को कोई सीट नहीं मिली 1996 में हुए लोगसभाचुनाओं में BJP को 6.9 फीजदी वोट मिले इस बार भी BJP को कोई सीट नहीं मिली 1993 के लोगसभाचुनाओं में BJP को 10.2 फीजदी वोट मिले सीट इस बार भी कोई नहीं मिली लेकिन 1999 के लोगसभाचुनाओं में BJP को 11.1 फीजदी वोट मिले नहीं आई लेकिन 2009 के लोकसभा में BJP को 6.1 फीस्दी वोट में गया अब देखिए वोट बढ़ रहे लेकिन सीट कहीं हाथ में नहीं आ रही थी 2014 लोकसभा चुनाओं में BJP का वोट बढ़कर 17 फीस्दी हो गया लेफ्ट की सरकार के जाने के बाद पहली बार BJP को दो लोकसभा सीटों पर जीत मिली और 2019 में BJP ने 40.6 फीस्दी वोटों के साथ 18 सीटों पर जीत दर्च की आकड़े बताते हैं कि BJP की पश्चिम मंगाल में मौजूदगी रही है सूबे में अच्छे खासे वोटर BJP के साथ रहे हैं हाला कि सीट के तौर पर BJP को बड़ी काम्याभी 2019 में बिली है